Namskar Dosto welcome to Success Drift. ज़्यादातर लोगों का यह सपना होता है कि वो अच्छी पढ़ाई करे ताकि वो उन्हें एक अच्छी नौकरी मिल पाए। अगर किसी को अमेरिका या अन्य किसी जगह पर नौकरी मिल जाए तो वो इसे किसी भी कीमत पर छोड़ना नहीं चाहते हैं। लेकिन एक ऐसा भी शख्स है जिसने भारत में काम करने के लिए अमेरिका में अपनी अच्छी खासी नौकरी को छोड़ दिया। वो शख्स जो घर घर जाकर सामान की डिलीवरी करता था और आज वो चौबीस हज़ार करोड़ की कंपनी का मालिक बन गया है। वो शख्स कोई और नहीं बल्कि Grofers डॉट कॉम के को फाउंडर albinder dhindsa है। उनकी यह कंपनी लोगों को grocery, fruits and vegetables, beauty and wellness product, baby care, bakery और भी बहुत कुछ घर बैठे मुहैया कराती है। अलबिंदर ने घर घर सामान पहुंचाने का ऑनलाइन बिजनेस शुरू करके सफलता की एक नई कहानी लिखी है और आज हम इन्हीं की कंपनी Grofers की Success Story और इसके business model के बारे में जानेंगे। अलबिंदर ने आईआईटी दिल्ली से इंजीनियरिंग की डिग्री प्राप्त की और उसके बाद अमेरिका जाने का फैसला किया। उन्हें 2005 में यूआरएस कॉरपोरेशन में ट्रांसपोर्टेशन एनालिस्ट के तौर पर नौकरी मिल गई। कुछ साल नौकरी करने के बाद अलबिंदर ने वहीं से एमबीए की पढ़ाई की और लेकिन उनका मन विदेश में नहीं लगा और वो वापस देश आ गए। भारत आकर अलबिंदर ने जोमैटो डॉट कॉम के साथ काम किया, लेकिन वो खुद का एक स्टार्टअप शुरू करना चाहते थे। अपनी इसी चाहत को पूरा करने के लिए जॉब के साथ साथ बिजनेस से जुड़ी सभी जानकारी इकट्ठा करने में लग गए। अलबिंदर ने भारत में डिलीवरी इंडस्ट्री की कमी को महसूस किया। जब वो अमेरिका में थे तभी उन्हें इस बात का एहसास हो गया था, इसलिए उन्होंने डिलीवरी का काम करने का विचार किया। इसी दौरान उनकी मुलाकात उनके एक दोस्त saurabh kumar से हुई, जो कि Grofers के को फाउंडर हैं। जब अलबिंदर ने अपने दोस्त को यह बात बताई तो इन दोनों ने इस विचार को अवसर में बदलने का निर्णय किया। अलबिंदर को लोकल फार्मेसी कारोबारियों से बातचीत करने के बाद पता चला कि वो तीन चार किलोमीटर के एरिया में रोज़ाना पचास से साठ होम डिलीवरी करते हैं, जो कि काफ़ी मुश्किल होता है। इसलिए उन्होंने बिना वक्त गंवाए एक प्लेटफॉर्म बनाने का निर्णय किया, जिससे कि दुकानदारों के साथ साथ ग्राहकों को भी समय पर सामान मिल जाए। बस फिर क्या था, अपनी इसी सोच को उन्होंने सच करके दिखाया और उन्होंने एक वन नंबर की शुरुआत की, जिससे घर के नज़दीकी इलाके में स्थित फार्मेसी, Grocery, रेस्टोरेंट से कस्टमर के लिए on demand pickup and drop की सुविधा मिल जाती थी। कुछ ही समय में उन्हें यह पता चला कि कुल orders का नब्बे प्रतिशत हिस्सा Grocery और फार्मेसी से आता है। तो फिर उन्होंने इसी सेक्टर पर फोकस करने पर विचार किया। उन्होंने अपनी कंपनी का नाम Grofers से रीब्रांड भी किया। Grofers एक ऐसी कंपनी बनकर सामने आई जिससे वेबसाइट और मोबाइल ऐप के जरिए ग्राहकों को ऑनलाइन ऑर्डर करने की सुविधा मिलती थी। यह कुछ ही घंटों में आपको सामान डिलीवरी कर देती थी। लोगों को यह आइडिया बहुत ही पसंद आया और आज Grofers बैंगलोर, चेन्नई, दिल्ली, कोलकाता समेत पच्चीस बड़े शहरों में अपनी रोज़ाना बीस हज़ार से भी ज़्यादा कस्टमर को अपनी सेवाएं प्रदान करने वाली स्टार्टअप बन गई है। अब थोड़ा Grofers के business model को जान लेते हैं। शुरुआती दौर में Grofers बस पिकअप एंड ड्रॉप का काम करती थी, यानी कि जैसे कस्टमर ने Grofers पर ऑर्डर किया उसे पास की दुकान से वो सामान डिलीवर कर देते थे और इसमें वो दुकानदार से कुछ कमीशन और कस्टमर से डिलीवरी चार्ज लेते थे। लेकिन यह तरीका बहुत दिन तक नहीं चला, क्योंकि कई बार जो सामान कस्टमर ऑनलाइन ऑर्डर करता था वो पास की दुकान पर अवेलेबल नहीं होता था।
जिससे कि Grofers को लॉस हो रहा था और भी और कस्टमर भी कम हो रहे थे। तो इसको देखते हुए Grofers ने अपना बिजनेस मॉडल को बदला। इसके बाद Grofers ने बड़े-बड़े शहरों में अपना एक खुद का वेयर हाउस बनाया, जिसमें वहाँ पे अपने पहले से ही सामान रख लेते थे और जैसे ही ऑर्डर आता था उसे डिलीवर कर देते थे। इस तरीके से ज़्यादा प्रॉफिट होने लगा क्योंकि इन्हें होलसेल रेट पे वो सामान मिल जाता था। और इसके साथ साथ Grofers ने लगभग सभी कैटेगरी में अपना खुद का भी प्रोडक्ट अपने ऑनलाइन स्टोर पर बेचना शुरू कर दिया और इनके प्रोडक्ट का एडवर्टाइजमेंट का खर्चा बच जाता है, इसलिए ये अपने प्रोडक्ट पर काफ़ी भारी डिस्काउंट देते हैं। और आज Grofers 2000 से भी ज़्यादा लोगों को रोजगार प्रदान कर रहा है। अब Grofers की फंडिंग के बारे में बात कर लेते हैं। तो Grofers ने 2019 तक 607 मिलियन डॉलर तक की फंडिंग उठाई है, जिसमें कि SoftBank, Tiger Global, Scubic Capital Grofers के टॉप इन्वेस्टर हैं। और 2021 के अंत तक Grofers अपना आईपीओ लाने की तैयारी में है, जिससे कि जिससे ये 1 बिलियन तक वैल्यूएशन को रेज करना चाहते हैं ताकि इनका ये स्टार्टअप यूनिकॉर्न स्टार्टअप बन जाए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। लाइक करें अगर वीडियो काम की लगी हो तो, और कमेंट करके बताइए कि मैं और कौन से मेंटर और बिजनेस के बारे में वीडियो बनाऊं। और शेयर करें इस वीडियो को उन लोगों के साथ जिन्हें बिजनेस में इंटरेस्ट हो या जो कुछ बड़ा करना चाहते हो लाइफ में। और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को हर संडे ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, वरना आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा और आप वीडियो मिस कर दोगे। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक या इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो हमारे पेज Success Drift को फॉलो और लाइक करना मत भूलिएगा। और फाइनली थैंक्स फॉर वॉचिंग।